सावन अमावस्या बना सुभ सायोग आज रात घर के दर्वाजे से फैंक दें यह एक चीज गरीबी फूल जाएगी घर का रास्ता धनकी देवी मा लक्ष्मी करेंगी धनवर्शा ओम कैंशी महा गड़े शाय नमा दाथे दाथे दोस्तों कैसे हैं आप सब दोस्तों आज सावन मास की अमावस्या है इस दिन पेड़ पौधों का विशिश प्रूप से पूजन किया जाता है इसलिए इस अमावस्या को हर्याली अमावस्या की नाम से भी जाना चाता है सावन अमावस्या के दिन भागवान शिप्मा पार्वती का पूजन करने से सुख सम्रथी में ब्रधी होती है और बैवाहिक जीवन भी सुख में बनता है इस दिन पती पत्नी को साथ मिलकर भागवान शिप्मा पार्वती का पूजन करना चाहिए शास्तों के अनुसार इह दिन पित्रों को भी समर्पित होता है इसलिए सावन अमावस्या के दिन पित्रों की आत्मा की शांती के लिए शाथ तरपन दान इत्यादी करना चाहिए ऐसा कहने से पित्रों का आशिरवात प्राप्त होता है मानिताओं के अनुसार इस अमावस्या पर किया गया दान अन्य अमावस्या की तुल्ला में कई गुना अधिक पुन्य फलताई होता है यह दिन भागवान विश्टू मा लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त कहने के लिए बहुत खास माना जाता है इस अमावस्या के दिन सुभह उठकर इस्नानादी करने की पश्चात भगवान विश्णुमा लक्ष्मी जी के सामने शुतिखी का दिया जलाने के बाद फल मिश्थान का भोग लगाकर भगवान विश्णु जी के द्वादश्मन ओम नमो भगवति वासु देवाय का यथा शक्ति जाब अवश्य करने चाहें ऐसा करने से भगवान विश्णुमा लक्ष्मी जी की कृपा प्राप्त होती है और कश्टों से छुटकारा मिलता है धन संपत्ति सम्रत्थी का एक नाम लक्ष्मी भी है जिस खर में मा लक्ष्मी का बास नहीं होता उस खर में तरित्ता और गरीवी का बास होता है मानिता है कि मालक्ष्मी जी की कृपा से ही घर में धन, संपत्ति और सम्रत्ति आती है मालक्ष्मी जी का पूचन लाल चंदन और लाल रंग के पुश्प से कर चावल की खीर का भोग लगाया जाता है धन की देवी मालक्ष्मी जी को प्रसंद करना बहुत ही आसान है अगर आप चाहते हैं कि आपके धन में दुखना, तिखना, चोगना, अनादी ब्रत्थी हो तो आप मालक्ष्मी जी को प्रसंद कहने के लिए करेंगे आसान से उपाई दोस्तों यह आसान से उपाई आपको नमक से कहने हैं नमक हम सभी के रसोई घर में मिल जाएगा को अपनी तरफ आकशित करता है जो तिख शास्तर के अनुसार नमक, चंद, राहू और शुक्र का प्रतिनिधी होता है नमक के कई प्रकार के फायदे होते हैं जो हमारे पूरे घर की सुक्सम्रथी से जुड़े होते है दोस्तों माना जाता है कि जिस घर में लड़ाई जगड़े होते हैं अशांती का माहौल रहता है जिस घर में आप से प्रेम नहीं होता उस घर में मा लक्ष्मी का बास रही होता लेकिन क्या आप जानते हैं कि घर में लड़ाई जगड़े अशांती का माहौल नकारात्मक उजा की बज़े से होता है नकारात्मक उजा की बज़े से लड़ाई जगड़ी के साथ साथ घर में कोई न कोई लगातार बीमार बना रहता है धन की हानी होती रहती है सब कुछ होने के बाद भी मन उदास रहता है आलस से रहता है इस बज़े से घर की सफाई भी नहीं हो पाती और घर में गंदगी रहती है और माना जाता है जिस घर में बीमारी और गंदगी होती है वहाँ मालक्ष्मी का बास नहीं होता ऐसे घर में गरीबी और दरित्ता का बास होता है इसलिए मालक्ष्मी को प्रसंद करने के लिए आप अपने घर से नकारात्मक उजा को दूर करें नकारात्मक उजा को दूर करने का सबसे अच्छा साधन है नमक नमक में नकारात्मक उजा को नाश करने की शक्ती नहीं होती है तो आईए दोस्तों जानते हैं नमक से जुड़े कुछ बहुत ही आसान उपाए जिन्हे करने से आपके जीवन की समस्याओं का निदान हो जाएगा जो लोग नौकरी के तलाश कर रहे हैं और नौकरी नहीं मिल पा रही या ब्यापार तो कर रहे हैं लेकिन ब्यापार में घाटा हो रहा है बरकत नहीं हो पा रही बंते काम बिगड़ जाते हैं तो आप आज शाम को अपने दाहिने यानि के राइट हैंड में थोड़ा सा साप पिसा हुआ नमक लें नमक लेकर आप पूर्वी दिशा के तरफ मुख करके खड़े हो जाएं इसके बाद आप इस नमक को अपने सिर पर तीन बार क्लॉकवाइस खुमाएं यानि कि आपको इस नमक को अपने सिर पर तीन बार उसारना है तीन बार नमक खुमाने के बाद अब आप अपने मुख्य दौर पर जाएं और इस नमक को अपने मुख्य दौर से बाहर फैक दें दोस्तों ऐसा आपको लगाता तीन दिनों तक करना है ध्यान रखें नमक फैकने के बाद आप अपने हाथों को पानी से धोलें हाथ पर लगे हुई नमक को इधर उधर ना पहुँचें और ध्यान रखें इस उपाय को करते समय कोई आपको टोके नहीं परना आपको इससे लाफ प्राप्त नहीं होगा दोस्तों इस उपाय को कहने से आप पर आपके काम पर उपर किसी की बुरी नजल लगी होगी कोई रोक टोक होगी किसी नकारात्मक उजा का प्रभाब होगा तो वह हट जाएगा इससे आपके काम में बरकत होगी आपको सफलता मिलेगी और आपके बिगड़े काम भी जल्द ही बनने लगेंगे दोस्तों अगर आपको समस्या जाता है तो आप नमक उतारने के बाद नमक को मुख्य दॉआ से बहाँ ना फैक कर नमक को टॉइलेट में फ्लश कर दें ऐसा करने से आपको शीगर ही लाफ प्राप्त होगा इस उपाय के अलाबा घर से नकारात्मक उर्जा और दुर करने के लिए घर में रूजाना पौँचा लगाना चाहिए पौँचा लगाने के पानी में थोड़ा सा साबुत यानि की खड़ा नमक मिला देना चाहिए अब इस नमक मिले पानी से घर में पौँचा लगाना चाहिए इस उपाय को करने से घर में से नकारात्मक उर्जा दूर हो जाती है बातावरर में पवित्ता आती है घर में बरक्कत होती है और धन प्राप्ती के नए मार खुलते हैं लेकिन दोस्तों ध्यान रखें गुरुवार के दिन घर में पहुचा नहीं लगाना चाहिए दोस्तों आपके घर में आपको या परिवार में किसी बच्चे को नजर लग गई है तो नजर दोस्तों को दूर करने के लिए आप एक चुटकी पिसा हुआ नमक लें और जिस व्यक्ती को नजर लग गई है उसके उपर से इस नमक को आप साथ बार क्लॉकवाइस खुमाएं इसके बाद इस नमक को आप बहते हुए जल में बहा दें बहते हुए जल में बहाने के लिए आपको घर से बहा जाने की जुरत नहीं है किसी नदी या जलाशे में बहाने की जुरत नहीं है आप इस नमक को अपने घर में ही सिंक में बहा सकते हैं ऐसा कैने से नजर दोश दूर हो जाएगा दोस्तों अगर आपका मन बहुत उदास रहता है मन में खिनिता है, भै है, चिंता बनी रहती है mentally disturbed रहते हैं तो आज शाम को आप अपने दौनों हातों में थोड़ा सा साबत यानि की खड़ा नमक लें अब हातों में नमक लेने के बाद आप इस नमक को थोड़ी देर देखते रहें नमक देखते समय आप यह बिचार करें कि आपके अंदर से सारी नकारात्मक उज़ा उदासी, भै, चिंता निकल कर इस नमक में समा रही है यह सोस्ते हुए आप एक आगरुमन से कुछ दिर इस नमक को देखते रहे थोड़ी देर बाद इस नमक को आप वाश विशन में डालते हैं और पानी चला के इस नमक को बहाते हैं ध्यान रखें आपको इस नमक को इधर उधर नहीं डालना है नमक बहाते समय भी आप यह सुचें कि आपकी उदासी, नकारात्मक उज़ा चिन्ता परिशानी सब इस नमक के साथ बह रही है और आप से दूर जा रही है नमक बहाने के बाद भी आप थोड़ी देर पानी चला रहने दे ऐसा करने से मन से नकारात्मक उज़ा, उदासी, चिन्ता, खिन्ता, भै आदी दूर हो जाते हैं और मन प्रसन्न रहता है और पॉजिटिविटी का एहसास होता है दोस्तों मन को प्रसन्न करने के लिए आप एक और आसान उपाई भी कर सकते हैं यदि आपका मन बहुत अशान्त रहता है विचार चलते रहते हैं किसी प्रकार की चिन्ता से ग्रस्त हैं इससे आपका स्वास्थ भी गेता जा रहा है। तो आप आज के दिन इस्नान के जल में थोड़ा सा नमक मिलाएं। आप इस नमक मिले कोई जल से इस्नान करें। ऐसा करने से शरी तो शुद्ध होगा ही साथी मन की बेचैनी भी शांत हो जाएगी। आप चाहें तो रोजाना भी इस तरह से इस्नान कर सकते हैं। इससे आपका मन प्रसन में रहेगा और शरी भी शुद्ध रहेगा। दोस्तों नमक से चुड़े इन उपायों को करने के साथ साथ आप नमक से चुड़ी कुछ साबधाने भी अवश्य ही बढ़ते हैं। जोति शास्ति के अनुसार नमक को चंदर और शुकर का प्रतेने धी माना जाता है। इसलिए नमक को यदि आप किसी इस्टील या लोही के बरतन में रखते हैं, तो यह चंदर और शनी का मिलन होगा, जो कि बहुत ही खातक सित्ध होगा। यह डोग और शोग का कारण भी बन जाता है। नमक को किसी प्लाश्टिक के पातर में भी कभी नहीं रखना चाहिए। नमक को सिर्फ काच के पातर में रखने से ही यह पुरा असन नहीं देता है। नमक को सीधे सीधे कभी किसी व्यक्ति के हाथ में नहीं देना चाहिए। अगर भोजन करते समय भी कोई व्यक्ति आपसे नमक मांगे, तो आप नमक को उस व्यक्ति के पास रखतें, सीधे हाथ में ना दें, माना जाता है ऐसा करने से व्यक्ति के संबंध खराब होते हैं, यदि आपको कोई व्यक्ति पसंद नहीं है, तो उसका नमक ना खाएं, उसका मीठा खा सकते हैं, किसी पापी पुरुष के यहां का नमक तो कदा भी ना खाएं, अनिता आपका जीवन भी उसी के समान होने लगेगा, इसके साथ ही शनी देप को प्रसंद करने के लिए और शनी दोशों से राहत पाने के लिए, यदि आपके भोजन करते समय, आपके दान या सबजी में नमक कम हो, तो ऐसे में आप उपा से सिर्फ काला नमक ही मिलाएं, यदि आप भोजन में उपा से सफीद नमक मिलाएंगे, तो इससे शनी देवरुष्ट हो जाएंगे, और आपको उनके दुश्प्रभाव छेलने पड़ेंगे, दोस्तों नमक से जुड़े ये साब्धानी बरत के और नमक के ये आसान से उपाय करके, आप धनकी देवी मालक्ष्मी ची के किर्पा प्राप्त कर सकते हैं, इन उपायों को करने से घर से गरीबी और दरित्ता दूर होती है, उमीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी प्लीज लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिस्तेदारों में जादा से जादा शेयर करें, जिससे भैबी इसका लाब उठा सकें, हमारी और भी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूने, थैंक्स फूर वोचिंग, राधे राधे, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, और हमसे चुड़े रहिए,